हांजी एक्जाम आपके 16 दिसंबर से स्टार्ट है फर्स्ट एक्जाम बिजनस और्गनाईजेशन मेनेजमेंट या मेनेजमेंट अकाउंट कहलो बिजनस स्टडी कहलो उसका एक्जाम है ठीक है सभी बच्चों का दिसंबर में इनफेक्ट लग रहा था कि जो तीसरे समेस्टर वाले का पहले होगा और फर्स समेस्टर वाले का बाद में होगा क्योंकि फर्स समेस्टर वालो का एडमीशन लेट हो गया थोड़ा सा इसलिए लेकिन उल्टा हुआ है समेस्टर वन वालो का पहले पेपर खतम है तीसरे वालो का बाद में है तो एक बात तो आप यह माल लो आपने पढ़ाई करी के नहीं करी कॉलेज में प्रोफेसर ने पढ़ाया नहीं पढ़ाया आपको books मिला नहीं मिला उससे तो कोई मतलब ली पेपर तो हो जाएगा टाइम पर ठीक है उनको ये मतलब भी नहीं है कि आपको क्या मिला काफी बच्चे बोलते हैं कि सर अभी तो बुक भी नहीं आई कैसे पढ़ेंगे कैसे करेंगे तो पेपर जब डेट शीट आजाएगा रोल नंबर भी आजाएगा रोल नंबर स्रिफ और स्रिफ वन वीक बिफोर दो तिन दिन पहले ही आता है लगभग लगभग मानके चलो ऐसा नहीं कि आपको रोल नंबर मिल जाएगा पेपर कंड़क्ट हो जाएगा और यह फाइनल ड पॉट्सेंट अंडर की बैलेंस मैथट यानि सर्थ डबलू डी-वी का है एक एक हैडा बैलेंस अभी एक बात ध्यान रखिएगा इसने कहा एक एक दो हजार पीस अब जब आपको बैलेंस भोले ना तो इसका मतलब यह मसीन्री एक एक दो हजार बीस को इसका बैलेंस चार लाख पांच हजार है लेकिन ये मसीनरी खरीदा गया होगा किसी और रेट पे जैसे मान लो मैंने बताया कि सपोस करो 10,000 का मसीनरी है ठीक है और पहले साल का मैंने डेप लगा दिया मान लेते हैं 31, 12 2011 में डेप लगा दिया 1000 बचा कितना 9,000 फिर ये क्या बन गया बैलेंस फिर से 31, 12 12 में कितना लग गया 1000 बचा कितना 8,000 अगर मैं बोलू कि 1, 1, 2, 0, 13 में आपका बैलेंस 8,000 है तो इसका मतलब क्या आपने इसको 8,000 रुपे में खरीदा है नहीं आपने तो कितने का खरीदा है तो अगर कोई बोले question में कि भईया ये इसका है तो सबसे पहले मान लेना ये कौन सी machinery नहीं है पुरानी चलो आगे क्या कहता है question में क्या twist आता है एक दो पहले ये समझतना है आपको इस point से ठीक है आगे कहता है balance its machinery account जो balance है इस machinery account का on 31, 33, 2020 आपने on 34 C 2020 को it sold 17,000 part of machine which purchase 18 में 30,000 का सर क्या कह दिया इसने कहता है भाईया इस machinery में से एक हिस्सा बेचा जाएगा जिसको खरीदा गया था 17,000 में जिसको खरीदा गया था कितने का और कब खरीदा गया था 17,000 का इसको एक एक 2018 में और इसी मसीन के टुकडे को बेच दिया गया कितने का खरीदा गया था सर 17,000 कितने खरीदा अच्छा 30 का खरीदा था है चलो कितने का खरीदा था एक इस डेट पे 30 का कहता 31,3,2020 में it sold for 17,000 part of machinery which purchase 30 का इसको बेच दिया भाई कब बेचा भाई डेट दे रखा है 31,3,2,020 को बेच दिया आगे कहता है 17,2,020 को new machinery खरीद लिया यानि 17,2,020 को new machinery M2 खरीद लिया सर 17,2,020 को M2 खरीद लिया कितने का खरीद लिया 46,500 का खरीद लिया है न and install it's the same day और same day install भी करवा लिया cost 35,000 रुपे खर्चा कर दिया तो प्लस इस पे spend कर दिया इसने 35,000 तो ये machinery की कीमत पड़ गई आपको 50,000 रुपे की इस machinery की कीमत पड़ गई 50,000 रुपे की आगे कहता है the company policy change depreciation पर पोस्नेट ली कहता है company ने decide किया के हमारा policy change हो जाएगा पर पोस्नेट during the year made assets ignore depreciation sorry change नहीं है charge है मैंने change पड़ दिया the policy to charge depreciation charge करने का नियम क्या है actual use business पे during the year made of assets but to ignore depreciation any period less than 182 days कहता है जब आप use करोगे न तो किसी assets का अगर आपने 182 दिन से कम इस्तमाल किया तो उस पर depreciation लगाना ही मत उस साल का चाहे आप बेचोगे चाहे आप खरीदोगे अगर मान लेते हैं आपने एक मार्च को खरीदा है तो 30 दिन तो यूज किया साल में तो डेप नहीं लगेगा अगर आपने बेचा है मान लेते हैं कि एक माई को तो एपरिल और माई तो 30 दिन यूज किया तो उस पर भी डेप नहीं लगेगा यानि अगर जिस साल में उस assets को 182 days से आपने कम इस्तमाल किया हो उस साल डेप लगाना मत 182 days से जादा होगा तो फिर डेप लगाओगे no further purchase has been made 18 से 20 तक कोई भी purchase नहीं हुआ इसके अलाबा except these mention above इसके अलाबा so the machinery account in the books of the company एक एक दो हजार 18 को जो machinery account बना है उसके accordingly आपने करना है यानि 18 से लेके 20 समझ में रही बात आपको चलिए तो इसके उपर हम देखते है क्या करना है सबसे पहले समस्या ये है कि सर इस वाले machinery में से एक पार्ट बिक चुका है और एक पार्ट नहीं बिका समस्या ये आ रही है तो एक पार्ट जो बिका है वो पार्ट कितने का था जो बिकी गया तो हमें उसका cost पता है कितने का आ तीस अजार का cost कितने का है तो हम भाई तीस अजार और बेचा है 31 तीन दोजार बीस में लेकिन ये तो एक एक दोजार बीस है accounting year क्या follow किया जाएगा accounting year follow किया जाएगा हमारा accounts books of account 1-1 18 से लेके 31 ये दिसंबर यानि सर इसके ठीक चार महिने तीन महिने बाद बेचा है इसके ठीक तीन महिने तो अगर मैं इसमें से पार्ट अलग करूँ तो इसमें से अगर मैं बोलू कि सर इसमें से एक पार्ट 17,000 का अलग कर दो तो गलत होगा ये बात क्योंकि इस दिन 17,000 का थोड़ी न था ये machinery ये तो 17,000 का था 2018 के अंदर तो हमें पहले उस पे डैप लगा लगा के इस दिन तक लेके आना पड़ेगा ताकि हम depreciation निकाल पाएं यानि सर पहले इसकी value को सुलजाओ यानि 30,000 का machinery था तो कब सर 1, 1, 2,000 कितने का था तो पहला डैप लग गया होगा डैप rate 20, 10% 10% के इसाब से डैप लगा होगा तो 2018 में ही डैप लगा होगा that is 3,000, तो बचा कितना होगा ये 27,000 फिर से 1, 1, 19 आ गया होगा फिर डैप लग गया होगा इसके उपर कितने? WDB है तो 27,000 तो 27,000 में से 27,000 माइनस करें 24,000 अब 1, 1, 20 वही date आ गया ना 1, 1, 20 यानि भाई साब इसमें 24,000 300 वाला हिस्सा बिक रहा है और बाकी बच गया 40 ये वाला जो हिस्सा बच रहा है यहां पर that is 3 मैं इसको थोड़ा इदर उदर कर दूँगा चलो 87,000 ये हिस्सा नहीं बिक रहा है क्योंकि अगर मैं यहां से 17,000 लग करता तो गलत हो जाता हम same date पर उस value को निकालेंगे न तो पहले हमारा जो machinery भी कहा है उसको इस date तक लेके आए तो अगर एक इसी के अंदर part जुड़ा हुआ इस date पे 24,300 part है तो बाकी ये वाला part है उसने बोला ये वाला part बेच दिया कोई बात नहीं बेच देंगे ये वाला part नहीं बेचेंगे और बेचा कबे आपने मार्च के महिने में और मार्च में अगर count करो तो जनवरी, फर्वरी, मार्च 90 दिन ही होते हैं और 90 दिन हो रहे हैं तो क्या 90 दिन आप इस्तमाल करके depreciation लगाओगे उस पे नहीं लगाओगे तो सीधा सीधा ये हम क्या करने वाले हैं सीधा sold कर देंगे इस पे डैप ही नहीं लगेगा और sold कितने में कर दिया 17,000 में तो यहां पे आगे हमारा loss और loss कितने का हो गया 24,300 माइने 17,000 इस पे डैप क्यों नहीं लगेगा सभी बच्चों को clear है क्या इस पे डैप क्यों नहीं लगाया क्योंकि सवाल कह रहा है कि आपको less than 180 days no further purchase sales कहता है ignore depreciation any period less than 182 days ठीक है अब सर इस वाले को तो पूरा करना है कब तक करना 18 से लेके 20 तक बनाना है ठीक है अब इस पर depreciation कब लगेगा 31 12 2000 20 इसके उपर तो पूरा डैप लगेगा 3 या गया 34 26 तीस डेट आगया 1 12 21 हमें कब तक बनाना है बस 20 तक ही बनाना है 18 से कहता है कि machinery accounts close between this बनाना कब तक का है बनाना कब तक का है question कहीं कह रहा है यह तो books of account close होता है show the machinery account अच्छा अब machinery account पंगा यह आ गया कि कह रहा है back date से बनाओ 18 से 18 से बनाना पड़ेगा पहले सवाल जितने बच्चे live है पहले सवाल समझ पाए मैं दुबारा erase करके दुबारा करूँँगा इसको फिर से एक बर पढ़ दू इस सवाल को चलो फिर से पढ़ देते हैं इस सवाल को चलिए कहने का मतलब है हमारे पास एक balance है कब balance है एक एक 2020 में सर जो balance है वो balance है हमारे पास 4,5,000 ठीक है और एक और machinery हमने कब खरीद लिया इस balance में एक machinery जो था उसको sold किया है इसका part जिसको खरीदा था हमने एक एक 2018 में कितने का खरीदा था 30,000 का और 30,000 का खरीद के इसको बेच दिया कब बेच दिया हमने 31,3,2020 में कितने का बेच दिया 17,000 का अब जो 17,000 का आपने बेच दिया है अब आपको लिखिन accounting कहता है कि सर 2018 से बनाईए आप M2 भी खरीदा गया है कब खरीदा गया है M2 खरीदने की डेट दे रखी आपको आपने खरीदा है टोटल 46,500 यानि 17,20 में 17,2020 में कितने का खरीदा है M2 M2 46,500 46,500 और इस पे spend कर दिया that is 35,500 तो ये बन गया अपका 50 का लेकिन सवाल ये है कि मुझे कहता है कि आप accounting करिए 1,1,2018 से तो भाई साब 1,1,2018 से जब मैं accounting करूँगा तो मुझे balance भी तो 1,1,2018 का है मानते इसका मिल गया मुझे एक एक लेकिन बागी का तो नहीं मिला तो हमें इसको लेके जाना पड़ेगा बैकडेट पे अब बैकडेट पे ले जाने का क्या तरीका है देखो बैकडेट पे कैसे जाएगे देखना अब मान लो मैं सपोज करो मैंने कहा मेरे 1000 रुपै का है पहले साल का डप लग गया 100 रुपए बचा कितना फिर डैप लग गया 90 बचा कितना फिर डैप लग गया 81 बचा कितना 739 यही बचा अब कितने साल का डैप लग गया 1, 2, 3 3 साल का लग गया अगर मैं 739 आपको दे रहा हूँ और 3 साल पीछे जाना है तो यह आपका 3 बार अब डैप लग चुका है ना इस पर अब मैं देखो बैक कैसे जाँगा मैं अजम्शन 100 से लूँगा 110 यह बचा 90 परसेंट फिर 9 बचा 81 परसेंट फिर 8.1 बचा 7 2.9 परसेंट तो मैं लिखूँगा 7 2.9 इंटू मैं 100 तो वापस कहां पहुँच जाएंगे हम स्टार्टिंग वाले डेट पे समझे यानि मैं एक अजम्शन लूँगा 100 परसेंट में से यह जो बच के डेप्रीशेशन है कितने परसेंट के बराबर है जितने परसेंट के बराबर है नीचे रख लूँगा परसेंटेज और इन्टू हंडिट करूँगा तो मैं स्टार्टिंग डेट पे पहुँच जाऊँगा तो सेम इस वाले सवाल में भी आप देखो क्या कर सकते हैं कब से कब तक है 18 से काउंट करना है तो 18 से 100 रुपे मान लो यह 18 में 100 रुपे था ठीक है मैं इधर लिख देता हूं इसको यह 2018 में 100 रुपे था तो 2018 में ही हमारा डेप लगा होगा 10 रुपे तो बचा कितना होगा 90 अब आ गया 2019 फिर 2019 में डेप लगा होगा 9 तो बचा कितना हमारा 81 अब 19 के बाद आ गया 20 19 के बाद क्या आ गया 20 तो 20 तो starting ही है यानि मेरे assets का value 81% के बराबर होगा ठीक है अब 81% के बराबर होगा तो मैं इसको 81% पर लिखे जाऊँगा जब मैं इसे 81% पर लिखे जाऊँगा तो actual machinery कितने का माना जाएगा जो machinery होगा 45 divided by 81 into में बताओ क्या value है एक जिरो और है तो साहब ये machinery कितने का था इस rate पे पांच लाग अब सीधा सीधा कहानी बन गया अब इस पांच लाग के दो हिस्से कर देंगे सर दो हिस्से क्यों क्यों क्योंकि एक पार्ट बिकेगा भी दो है कि ने तो एक पार्ट जो बिक रहा है वो कितने का है और जो नहीं बिक रहा वो कितने का है वो कितने का है 470 अब हम depreciation लगा लेंगा और बना सकते हैं आदाम से depreciation end में लगेगा कब लगेगा depreciation सर 31,12 को लगेगा अगर 10% है तो कितना लगेगा 47,000 WDV है न तो 470 into 10% 42,3,000 अब ये जो है हमारा ये क्या date चल रहा था सर ये date जो हम ले के आए हैं वो ले के आए हैं एक एक 2018 पर ये ले के आए ना अब 18 से ले के अब ये क्या आगया हमारा 19 ये क्या आगया एक 2019 फिर इस पर डेप लगेगा to 10% यानि ब्यार्लिस 300 तो ये आजाएगा हमारा 3807 वो भी देखो पहले भी निकाला था ये आगया हमारा एक एक 2020 अब एक साल और लगाना है क्योंकि 32 करना है फिर से 10% 38070 342 630 ये हो गया हमारा ठीक है इस वाले पार्ट पे हम डेप्रीशेशन लगाते हैं तो डेप्रीशेशन लगेगा 3000 बचेगा कितना 27,000 फिर से माइनस करो डेप्रीशेशन कितने 27,000 तो जब अगर हम 24,000 और क्योंकि ये आपने कुछ समय बाद बेचा है तो इसके ओपर एप्लीकेबल होगा ही नहीं आपने साल का डेप नहीं लगाना है क्योंकि 182 डेज से बिफूर बेच दिया 17,000 का बेच दिया तो यहाँ पर लॉस हो गया कितने का कितने का साथ हजार और ये वाला सिर्फ एक ही साल जाएगा 31, 12, 2020 अब चेक करो क्या ये हमारा 180 दिन से उपर बन रहा है चेक करो ये साथ को खरीद है न जुलाई में कितने बन रहा है नोट अरे आप आंसर देखके बात कर रहा है अब नोट पेपर में मिलेगा आपको छे महीने नहीं होते आपका किसी में 31 दिन भी है 180 दिन का मतलब 180 दिन आपको गिनना पड़ेगा कैसे गिनेंगे आपका जुलाई है जुलाई में 31 जून में 30 जून के बाद अगस में 31 सेप्टेंबर में 30 ओक्टूबर में 31 नेमेंबर में 30 और दिसंबर में 31 कितने दिन होगे 1,2,3,4 और 3,6,9,12,15 नहीं 3,6,9,12,3,15,3,18 1,2,3,4,5,6,7 कितने दिन बन रहे हैं बताओ 200 तो देखो क्या 182 दिन से ज़्यादा इस्तमाल हुए अभी आप बोल रहे हैं 110 लिख के कर लो ठीक है? तो हो गया तो क्या इस पर डेप्रीशेशन लगेगा? अब लगेगा सर अब मुद्दे की बात है depreciation पूरे साल का लगेगा या फिर जितना टाइम यूज किया है उतने टाइम का लगेगा ठीक है? अब question पढ़ लेते हैं क्या कहता है? दा policy दा company policy charge depreciation पर पोसने टू एक्चुल यूज दूरिंग दा इयर जितना यूज होगा made of assets but to ignore depreciation any period less than 182 days no further आपका purchase sales has been made between 18-20 कहता है कि भाईया policy यह है कि अगर आपने 182 दिन से कम का इस्तमाल किया तो depreciation लगाना ही नहीं है इग्नोर करो लेकिन अगर 182 दिन तक है तो जितना इस्तमाल किया है उतना depth लगेगा परपोसनेट वर्ड है यहां पर तो जितना इस्तमाल किया है उतना लगेगा तो भाई साब हमने कितना इस्तमाल किया है इसको देखा जाए तो 7 महीने होते हैं 6 महीने होते हैं 7 महीने फिर गल पर कर रहे हूं जुलाई, अगस्ट, सेप्टेंबर, अक्टूबर, नॉंबर, दिसंबर तो पीछे मैंने कितने लिए थे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ महीने बन रहे थे जुलाई, अगस्ट जून था जुलाई था जुलाई है एक मिनिट रुको फिर दुबारा काउंट करेंगे डेट तो जुलाई कितने दिन एकत्यस अगस्ट एकत्यस सेप्टेंबर तीस अक्टूबर एकत्यस नेवेंबर तीस दिसंबर एकत्यस, काउंट करो तीन, एक, दो, तीन, चार और तीन, छे, नौ, बारा, पंदरा, अठारा वन एटी फोर डेज तो कन्फर्म है यह होगा ही होगा तो यानि अब छे महिने का लगाएंगे छे महिने का कितना लगेगा सर छे महिने का लगेगा दस परसंट के इसाब से पच्चिस सो और ये बचा हमारा 47500 किसी نोट की कोई अवशक्ता नहीं है इसमें ठीक है? अब बस हमारा सारा काम होगा अब इसकी पोस्टिंग करनी है तो इस कोशन में हमने क्या सीखा मेजर पार्ट सर? इस कोशन में हमने मेजर पार्ट ये सीखा कि कि किसी मशीनरी को अगर हमें back date पे ले जाना हो तो कैसे ले जाया जाएगा ठीक है आ जाईए एक को two bank से खरीद लिया आपने सर कितने का खरीदा purchase purchase आपने कितने का 5 लाग का फिर 31 12 को आपने by depreciation लगा दिया depreciation दोनों जोड के लगा हो गया 47 और 53 पचास दूसरी मसीनरी अभी तो खरीदा नहीं अभी तो चल रही रहा है कहानी सर ये पचास पांच लाग और यहां भी पांच लाग by balance CD 45,000 31,12 अब आ जाएगा एक एक 19, two balance 45 ने चार पचास चार लाग और फिर 31,12 को फिर लगेगा by depreciation कितने लगेंगे 45,000 इस साल तो बिका नहीं और फिफ्टी by balance कब लगेगा 31,12 माइनस करूगे तो चार लाग अब आ जाएगा एक एक 20, two balance एक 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 बीस two balance बीडी चार लाग पाँच हजार अब 31,12 31,12 से पहले बीचेंगे हम इसे कब बीचा है हमने 31,3 को by bank से bank से बीचा है न हमने कितने का बीचा है 17,000 अब loss भी हो गया 31,3 को by profit and loss loss कितने का हो गया 70,300 और खरीदा भी हमने कब 1,7 को two bank से हमने purchase कर लिया सर purchase कितने का किया 50,000 अब depreciation लगेंगे 31,3 को by depreciation number one बचे हुए पार्ट पे कितना लगेगा सर 38 38,0,70 और फिर से 31,3 पे by depreciation number two पे पच्चिस सो ठीक है अब बस simple balance CD निकालना है तो चार लाग 55,000 चार लाग 55,000 पाई balance CD 31,3 को 31,3 लिख दिया देखो गड़बड हो ली न बारा आए गई है तो चार लाग 55,000 माइनस 17,000 माइनस 73,00 माइनस 38,70 माइनस 25,00 लिए गया 3,90 चेक करिए हाँ ठीक है तो इस question में क्या सीखा sir paper में ऐसे करेंगे पहले notes बनाएंगे पहले पहले आपने notes बनाना है यह working note करना है फिर आपको laser posting करना है दो pages होगा एक page पे working note एक page पे यह अगर आपने यह working note नहीं बनाए तो आपके marks नहीं मिले गए झालोग झालोग है